ये हैं लक्ष्मी मेडिया वेंजर्स और आप देख रहे हैं वॉइस टीवी खबर सबसे देख आपकी सबी जरूरतों का सामान है सुरक्षित हात में राशन सेतू ओनलाइन किराने स्टोर फिरोजबाद ओर्डर करने के लिए वाट्सेप करें 74550-05450 या वेबसाइट देखें www.rashansetu.com घर पर रहें सुरक्षित रहें अलविदा जुमा को लेकर मौलाना आलम मुस्तफा याकूबी सच्चिव इसलामिक सेंटर ने तमाम शेहरवासियों से की अपील कि मुसल्मानों से अपील की जाती है कि कोरोना वाइरस गतवर्ष से जादा खतरनाक रूप ले चुका है इसलिए एतियात के साथ जुमे की नमाज अदा करें सडकों बाजारों में हरगिस नमाज नहीं होगी गाओं के लोग शेहर ना आएं घरों में ही नमाज पड़ें और मास्क जरूर लगाएं सामजिक दूरी के साथ नमाज अदा करें और भीड़ भाड और मस्जित में ना लगाएं फिरोजाबास से मकबूल उद्दीन की रिपोर्ट आज आपके दौरा किस संबंद में प्रेजवारता रखी गई है कल नमजान के महीने का आफरी जुमाह है इस जुमे को में को लोग अलविदा जुमे के नाम से जानते हैं हलाके इसलाम में अलविदा जुमे की कोई एहनियत नहीं है लेकिन बहराल क्योंके लोगों के दुमाओं में ये रहता है कि शेहर के गाओं के लोग शेहर आते हैं तो मेरी इस वक्त COVID-19 करोना वाइरस कर दूर चल आ है और बहुत खतरनात बीमारी ने इस ये रूप अख्तियार कर लिया है। इसलिए हमें बहुत सक्त इहतियात की जरूरत है। हम सभी जहरवातियों के अपील करते हैं कि जुम्हे की नमाज पूरी प्रोटकॉल के साथ पढ़ें। समाजी जूरी का इहतिमाम करें। मास्क का इहतिमाम करें। मास्क को लगाएं। और खास तोर से बूहे और बच्चों से मेश्ची करता हूँ कि वो लोग अगर अगर अपने घर पर नमाग पढ़ें तो ज्यादा बेतर है और साथ में जो हमारा प्रिशासन किस तरह की लेनत कर रहा है हमें चाहिए कि हम कानून को हाथ में ना ले और COVID-19 के पोटोकॉल को साम ने आएं अबादत भी करना है और मेरा अच्छा शेहरी भी बनना है इसका खास दिहान रखें गाओं के लोग शेहर ना आएं इसका भी खास तोर से और बाजारों में सड़कों पर रोडों पर हर्गेज नमाज में होगी इसलिए जादातर कोशित ये कि मस्धिदों में भी भी भार में करें और इहतियार के साथ और कोविट जाई लाइन के पालने के साथ हम अपनी इस अबादत को मकमन करें